नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे सीबीआई की टीम ने डॉक्टरों की उस टीम को बुला लिया है जिन्होंने सुशांत सिंह राजपूत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट को तैयार किया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट तैयार की गई थी इस पर कई तरह के सवाल उठे थे और ये कहा जा रहा था कि यही वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है जिस पर कई तरह से सवाल उठने बिल्कुल लाजमी है, क्योंकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट को गलत तरह से बनाया गया था। और इतना ही नहीं, जिन डॉक्टरों ने इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट को बनाया था उन्होंने तो इसको ठीक बताया, लेकिन बाकी किसी भी डॉक्टर ने इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट को देखा तो हर किसी ने सवाल ही उठाया था। ऐसे में आप सभी हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे सुशांत सिंह राजपूत केस में उन डॉक्टर की टीम की भी खिंचाई होने जा रही है जिन्होंने पोस्टमार्टम रिपोर्ट को तैयार किया है। आपको बता दें, अभी हाल ही में जब सुशांत सिंह राजपूत का एक बार फिर से जन्मदिन आया था तो वहां पर सुशांत सिंह राजपूत के कुछ फैंस ऐसे थे जिन्होंने सुशांत सिंह राजपूत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट को लेकर एक बार फिर से सवाल उठाया था और इसी पोस्टमार्टम रिपोर्ट को लेकर वो सीधे सीधे एक बार फिर से सीबीआई के दफ्तर और कोर्ट तक पहुंच गए थे। उनका मानना था कि सुशांत सिंह राजपूत की जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी तक सही साबित नहीं हुई है, ऐसे में सुशांत सिंह राजपूत का केस एक बार फिर से उठाया जाना चाहिए और इस केस को जल्द से जल्द सुलझाया जाना चाहिए। ऐसे में ये बात तो क्लियर है कि सुशांत सिंह राजपूत की जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो एक बार फिर से सवालों के घेरे में आ चुकी है। अब देखना ये होगा कि सीबीआई की टीम कैसे डॉक्टर की टीम को बुलाती है और कब सीबीआई की टीम डॉक्टरों से पूछताछ करती है। खैर जो भी हो, लेकिन आने वाले दिनों में अब ये कह सकते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत का जो केस है वो बहुत जल्द सुलझ जाएगा और इंसाफ भी हो जाएगा। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ जरूर शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।